भाई को रखो, थोड़ी देर लाइव पे रखो। आप देख रहे हैं न्यूज़ बाइस्कोप, मैं हूँ राकेश रंजन। भाई को रखो, थोड़ी देर लाइव पर रखो। किसके लिए कहा गया है, किसने कहा है, जानते हैं आप? नहीं जानते तो मैं आपको बताऊँ कि ये एक Live Video की बात है जिसमें कि ऋषभ पंत, रोहित शर्मा और Suryakumar यादव थे। और ये रिक्वेस्ट किससे किया गया और किसके लिए रिक्वेस्ट किया गया कि भाई को लाइव पर थोड़ी देर रखो? तो आपको बता दूँ कि ये भाई कोई और नहीं, हम सब के माही यानी कि महेंद्र सिंह धोनी के लिए ये बात कही थी, ऋषभ पंत ने कही थी। एक वीडियो अभी वायरल हो रहा है, इंस्टा का ये वीडियो है जिसमें भारत के खिलाड़ी, भारत के कप्तान रोहित शर्मा हैं, ऋषभ पंत हैं, Suryakumar यादव हैं, अक्षर पटेल दिखे हैं और इसमें धोनी भी थोड़ी देर के लिए आए हैं। इस वीडियो में जो भारत के ये खिलाड़ी हैं वो अपने फैंस से बात करते भी दिखे। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हमारे सहयोगी प्रोजेश हैं। प्रोजेश, ये वीडियो बहुत वायरल हो रहा है, बहुत जमकर मस्ती की है खिलाड़ियों ने, बारिश हो रही है और एक दिलचस्प है कि ऋषभ पंत कहते हैं ना कि मन कर रहा है ना कि चलो बारिश में नहाते हैं तो <laughs> भींगते हैं उसमें। तो ये सारी चीज़ें जो है बता रही कि टीम वहाँ कितना मस्ती कर रही है, टीम का माहौल कैसा है वेस्ट इंडीज़ में। आ, तीसरा जो वनडे है वो आज है, लेकिन आपको बता दें कि रोहित शर्मा, ऋषभ पंत जो पहुँचे हैं वो टी ट्वेंटी सीरीज़ के लिए पहुँचे हैं और लेकिन अभी वो अपने होटल के रूम में थे और इसलिए रूम में थे क्योंकि बारिश हो रही थी। तो ये उस वक्त का वीडियो है और इसमें माही आते हैं, धोनी आते हैं थोड़ी देर के लिए, वो लोग सबको लाइव जोड़ते हैं। ऋषभ पंत ने कॉल किया था तो वो सबको जोड़ रहे हैं और वो जोड़ते हैं तो महेंद्र सिंह धोनी को भी जोड़ते हैं, अपने दो, दोस्तों के साथ वो वहाँ पर बैठे हुए हैं शुभचिंतकों के साथ, और माही वहाँ पर दिखते हैं, वो बैठे हुए हैं। पहले हाई होता है और उसके बाद बस थोड़ी देर के लिए आते हैं और लोग जैसे ही कहते हैं कि भाई को रखो, थोड़ी देर लाइव पे रखो, चूंकि उनसे बातें करना चाहते थे रोहित शर्मा, ऋषभ पंत, Suryakumar यादव, आ, लेकिन एज यूजुअल जो धोनी का ये रहता है वो वो मुस्कुराते हैं, अपना हालचाल बताते हैं, ठीक है, और उसके बाद कैमरा पर हाथ इस तरह से रख देते हैं और फिर वो बाहर निकल जाते हैं उस चैट से। तो एक छोटी सी बात है प्रोजेश, लेकिन ये बताता है कि जो भारत के वर्तमान खिलाड़ी हैं, ऋषभ पंत, रोहित शर्मा, इन लोगों पर धोनी का क्या इंपैक्ट है, वो कितनी रिस्पेक्ट करते हैं धोनी की।
जी बिल्कुल, देखिए वेस्ट इंडीज़ का एक माहौल ही है, कैरेबियाई लोग काफ़ी एंजॉय करते हैं कैलिप्स कैलिप्सो की संगीत पे की थाप पे अपने आप को मनोरंजन के लिए वो लोग काफ़ी फेमस भी हैं। और इंडियन जो क्रिकेटर है देखिए काफ़ी टेंस रहते हैं, मैच रहता है, लेकिन उसके बाद वो जब एंजॉय का माहौल होता है तो वे एंजॉय भी करते हैं। और वेस्ट इंडीज़ का एक माहौल भी वैसे ही है। और साथ में महेंद्र सिंह धोनी की बात करें तो वे एक लीजेंड हैं और जितने भी अभी वर्तमान खिलाड़ी हैं सभी उनके अंडर में खेले हैं, सब सारे लोग उनकी काफ़ी रिस्पेक्ट करते हैं, उनकी बात सुनते हैं कि और अगर धोनी कभी भी कोई टिप्स देते हैं, खास करके ऋषभ पंत काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस है धोनी से, अपने भी कीपिंग करते हैं महेंद्र सिंह धोनी की तरह और उनकी जो बात है वो काफ़ी ध्यान से सुनते हैं और काफ़ी टिप्स धोनी भी उनको देते रहते हैं। तो इसलिए एक अलग सा प्यार है, कह सकते हैं ऋषभ पंत का धोनी के प्रति एक सम्मान है। और रोहित शर्मा, Suryakumar यादव ये भी धोनी को काफ़ी पसंद करते हैं।
आपने ये तो बताया, लेकिन उस वीडियो में एक लाइन ये भी है कि जब धोनी हाथ इस तरह से कैमरा पे कर देते हैं और वो चैट से बाहर चले जाते हैं, तो ऋषभ पंत ये भी कहते हैं, भाई लगता है कलर कर रहे थे।
<laughs> जी बिल्कुल, जितने भी खिलाड़ी हैं अभी काफ़ी काफ़ी एंजॉइंग मूड में थे, उसी के बीच ये वीडियो बना है तो थोड़ा सा मजाकिया जो लहजा था वो भी उस वीडियो में देखने को मिला है।
जी हाँ, बिल्कुल। और सबसे बड़ी बात प्रोजेश, अगर हम कहें तो हम कहते हैं कि हमारे क्रिकेटर्स जो हैं वो अच्छे से कई बार व्यवहार नहीं करते हैं, लेकिन अब देखिए इन खिलाड़ियों को कितनी सहजता से अपने फैंस से जुड़ रहे हैं, उनको अपने वीडियो कॉल में ऐड कर रहे हैं, उनसे बातचीत कर रहे हैं। इंदौर के एक बंदे से उन्होंने बातचीत की, साथ में उनकी पत्नी भी थी, उन्होंने कहा कि इंदौर में मैच है, तो इन लोगों ने कहा कि भाई टिकट लेकर मैच देखने आना और ब्लैक में टिकट मत लेना, तो ये सजेशन भी दिया कि ब्लैक में टिकट नहीं लेना है। उड़ीसा के एक सज्जन से बात की तो वो तो इतने मतलब भावुक हो गए कि उन्हें विश्वास ही नहीं हो रहा था कि वो इन सब से बात कर रहे हैं। तो ये एक छोटी चीज़ है, लेकिन बहुत बड़ी बात है कि इतने बड़े स्टेचर के खिलाड़ी जो हैं, इतने बड़े खिलाड़ी जो हैं, वो अपने फैंस के लिए वक्त निकाल रहे हैं।
देखिए, भारत में क्रिकेट का ऐसा क्रेज है कि हर लोग अपने जो पसंदीदा क्रिकेटर है उनको देखना चाहते हैं, उन्हें छूना चाहते हैं। तो भारत में ये जब भी वो क्रिकेट ग्राउंड में आते हैं उसके आसपास इतनी भीड़ रहती है कि वो वो अपने फैंस को उतना समय नहीं दे पाते हैं। इसलिए फैंस को लगता है कि शायद वो वो उन घमंडी नेचर के हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। सब प्लेयर का अपना अपना के स्टाइल रहता है, अपना एक स्वभाव है और यही स्वभाव अभी जब ऑनलाइन बातें हो रही है तो ये देखने को मिल रहा है कि वह कितने सहज हैं और कितनी आसानी से अपने फैंस के लिए भी उपलब्ध है।
जी हाँ बिल्कुल। और आपको बता दूं कि ऋषभ पंत इस वीडियो में बापू भी हैं, मतलब कि अक्षर पटेल, आपको बता दूं कि अक्षर पटेल को लोग बापू भी कहते हैं। और इस चैट के दौरान एक गुजरात के भी कोई फ़ैन मिले थे, उन्होंने अक्षर पटेल से थोड़ी गुजराती में भी बातचीत की। और ख़ास बात की अक्षर जो हैं वो मसाज ले रहे थे, तो वो रेगुलर उस स्थिति में कपड़े में <laughs> नहीं थे कि वो वीडियो के सामने आ सके, वो भी दिखते हैं। और यजुवेंद्र चहल की बात हो रही है कि वो जुड़ने की कोशिश कर रहे हैं और ये लोग यूजी को जोड़ नहीं रहे हैं, उस, उसकी खिंचाई कर रहे हैं। तो ये एक चीज़ बताता है कि हाँ टीम का माहौल क्या है। तो वनडे सीरीज़ तो भारत जीत ही चुका है, अब टी ट्वेंटी सीरीज़ आनी है, आज तीसरा वनडे भी खेले जाना है। तो हम उम्मीद करते हैं कि ये जो माहौल है, ये जो खुशनुमा माहौल है, ये बना रहे और टीम जो है आने वाली सीरीज़ में भी अच्छा प्रदर्शन करे। अभी के लिए इतना ही। न्यूज़ बाइस्कोप पर क्रिकेट की खबरें और अन्य स्पोर्ट्स की खबरें आपको मिलती रहेंगी। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो इसे शेयर करें, लाइक करें और हाँ, हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। नमस्कार।